बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूँ chef hafsa और आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी बहुत ही मज़ेदार सी halwa puri और चने। हम सबका पसंदीदा Sunday Ka Nashta जो कि हम बाहर से लेते हैं लेकिन कभी-कभी हम घर में भी बना के तैयार कर सकते हैं, तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। एकदम परफेक्ट रेसिपी है, तो आइए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मज़ेदार सा halwa बना लेंगे, तो उसके लिए हम एक बर्तन रखेंगे गैस ऑन करके। इसमें हम ऐड कर लेंगे घी तकरीबन 100 ग्राम्स जो कि कप्स में है, हाफ कप। घी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें एक इलायची को अच्छे से कूट के शामिल कर लेंगे। देखिए इलायची को मैंने अच्छे से बिल्कुल बारीक कूट लिया है, इसको ऐड कर लेंगे। इससे हलवे में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो जी यहाँ पे मैंने तकरीबन 100 ग्राम घी ऐड किया था। इसमें हम ऐड कर लेंगे 125 ग्राम suji जो कि कप्स में है तकरीबन 3/4 cup. अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप आ जाता है, हमें suji को हल्के आंच पे अच्छी तरह से भून लेना है। तकरीबन भी इस प्रोसेस में आधा घंटा लगेगा। इसमें आपको जल्दबाजी नहीं करनी, बिल्कुल हल्की सी आंच पे आपको suji को भून लेना है तकरीबन 30 मिनट के लिए। दरमियान दरमियान में आप इसका चम्मच चलाते रहिएगा। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें suji को भून लेना है, वरना इसका रंग चेंज हो जाएगा और फिर हलवे का रंग चेंज हो जाएगा। तो तकरीबन मैंने इसको 30 मिनट के लिए भून लिया है। ये अच्छे से भुन गई है कि नहीं, ये हम पानी का छींटा मार के चेक करेंगे। इस पे हम पानी का छींटा मारेंगे, अगर आपको इसमें आवाज़ आएगी एक, तो इस तरह से देखें तो इसका मतलब है कि suji अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे चीनी तकरीबन 300 ग्राम्स। इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड कर लेंगे पानी तकरीबन 300 ग्राम्स। इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे जर्दे का रंग तकरीबन 1/4 टी स्पून, क्योंकि बाज़ार से जो halwa मिलता है वो एकदम ऑरेंज होता है, तो ऑरेंज कलर के लिए हम यहाँ पे फूड कलर ऐड कर लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको कवर करके हल्के आंच पे पकाएंगे ताकि suji अच्छे से फूल जाए और जो halwa है वो बेहतरीन सा पक के तैयार हो जाए। तो जी मैंने इसको हल्की आंच पे पका लिया है और दरमियान दरमियान में चम्मच चला के आप चेक कर सकते हैं कि halwa लग तो नहीं रहा। ये एक नॉन स्टिक बर्तन है तो इस पर नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप कोई ऐसा बर्तन लें कि इसमें जिसमें लगने का चांस हो तो आप वहाँ पे चम्मच चलाते रहिएगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही डिलीशियस है हमारा suji का halwa एकदम तैयार हो चुका है। ये देखिए इसका कलर माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त आया है। suji एकदम अच्छी तरह से फूल चुकी है और उसका टेस्ट एकदम बेहतरीन है। अब हम तैयार कर लेंगे बहुत ही मज़ेदार से चने। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक बर्तन रखेंगे गैस ऑन करके, इसमें हम ऐड कर लेंगे ऑयल या फिर घी तकरीबन हाफ कप।
साथ ही हम इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट के यानी कि बारीक स्लाइस करके ऐड कर लेंगे और प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। जब प्याज इस तरह अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो फिर हम इसमें ऐड कर लेंगे ginger garlic paste 1 teaspoon। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे हरी मिर्चों का पेस्ट 1 टीस्पून और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा पानी ताकि प्याज मज़ीद जो है वो ब्राउन ना हो और इसको हम एक ढक्कन की मदद से कवर कर लेंगे। इस तरह से प्याज का जो ब्राउन कलर होगा वो पानी में भी आ जाएगा और हमारे चनों में बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा। एक मिनट के लिए हम ढक्कन बंद रखेंगे, उसके बाद हम ढक्कन हटा लेंगे। फिर हम इसमें ऐड कर लेंगे हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, भुना कुटा धनिया ऐड कर लेंगे 1 टीस्पून, कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर लेंगे हम तकरीबन 1 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर लेंगे 1 टीस्पून। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम मसाले में ऐड कर लेंगे नमक। आप यहाँ पे हस्बे ज़ायका नमक शामिल कर सकते हैं, मैं तकरीबन 1 टीस्पून ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे सिंपल एक बर्तन में मैंने चनों को उबाल लिया है। जिस तरह से चनों को भिगो के उबाला जाता है सेम इसी तरह से, बस चनों को उबालते हुए इसमें नमक वगैरह कुछ भी मैंने ऐड नहीं किया है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ तकरीबन 2 चुटकी baking soda. इससे क्या होगा कि चनों का फ्लेवर जो है वो पानी में रिलीज़ होगा और बहुत ही डिलीशियस सा फ्लेवर आएगा। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे नमक। तो मसाले में भी नमक ऐड किया था, उस हिसाब से इसमें थोड़ा सा नमक मैं ऐड कर रही हूँ। तो चने जो हैं वो अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। अब हम इन चनों को ऐड कर लेंगे इसके पानी समेत, जो अभी हमने तड़का बनाया था उसमें। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चनों का आपने पानी नहीं फेंकना, वरना सारा फ्लेवर जो है वो चला जाएगा और चने अच्छे नहीं बनेंगे। इस तरह से चने बहुत ही मज़ेदार से बनते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्की आंच पे हम इसको तकरीबन 15 मिनट के लिए पका लेंगे और चने तैयार हो जाएंगे। अब हम तैयार कर लेंगे puri. तो उसके लिए हम आटा गूंद लेंगे। आटा हम ऐसा गूंद देंगे ना कि हवा लगने पे भी हमारी puri जो है वो हार्ड नहीं होगी, बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार सी बनेगी। तो उसके लिए हम एक बोल रखेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे fine aata तकरीबन 250 ग्राम्स, maida तकरीबन 50 ग्राम्स, नमक हम इसमें ऐड कर लेंगे हाफ टी स्पून भर के, चीनी ऐड कर लेंगे 1 टीस्पून, साथ ही इसमें ऐड कर लेंगे एक अंडा और तकरीबन 125 ग्राम पानी। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए अच्छे से ना एक सॉफ्ट सा आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पे आटा थोड़ा गीला लगे तो आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा और maida ऐड कर लीजिएगा, बट अच्छे से सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार करना है। मज़ीद पानी मत ऐड कीजिएगा, बस maida ऐड कर लीजिएगा।
पहले हम इसको इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम स्पैचुला को हटा लेंगे और हाथों की मदद से इसकी एक अच्छी सॉफ्ट डो गूंद के तैयार कर लेंगे। तो जी यहाँ पे देखिए मैंने एक अच्छी प्रॉपर सॉफ्ट डो puri के लिए गूंद के तैयार कर ली है। अब हम इसको कवर करके इसको रेस्ट देंगे अच्छे से तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि आटा ढल जाए। तो जी तकरीबन 15 मिनट हो चुके हैं, आटे को अच्छे से रेस्ट मिल गया है, आटा अच्छे से ढल चुका है। अब हम इसके पेड़े निकाल लेंगे। तो आप चाहें तो आप छोटी puri बना लें या फिर बड़ी puri बना लें। तो मैं नॉर्मल जिस साइज़ की puri बाहर से मिलती है उसी साइज़ की बना रही हूँ। तो इस तरह से डो को पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। इस तरह हर पीस का हम गोल पेड़ा बना के तैयार कर लेंगे। फिर हम एक बर्तन को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इस पे puri के पेड़े को रखेंगे। हर पेड़े को इस तरह ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और फिर हम इसको कवर कर लेंगे, यानी कि बिल्कुल हवा ना लगे। और अब हम puri बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम काउंटर पे इस तरह से थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे। ब्रश की मदद से ऑयल को हर तरफ फैला लेंगे और इस तरह से देखिए हम puri को बेल लेंगे। बस देखिए इस तरह आप थोड़ा सा हर तरफ से बराबर सा बेल के हाथों से ना इसको सही शेप कर लें आप इसकी। तो जी ये देखिए मैंने अपने बाबा से कहा कि वो एक puri बेल के दिखा दें। तो इस तरह से बेलते हैं बेसिकली कि जस्ट इस तरह से इसको पतला कर लेते हैं, हर तरफ से बराबर कर लेते हैं। फिर ये देखिए हाथों से, हाथों में इस तरह से लेते हैं और फिर शेप इसकी थोड़ी सी सही कर लेते हैं और फिर इसको कढ़ाई में डाल के फ्राई कर लेते हैं। तो ये होता है प्रोसेस puri बनाने का। अब गर्मा गर्म ऑयल में हम puri को ऐड कर लेंगे। ऊपर की तरफ से इसको प्रेशर देंगे थोड़ा सा इस तरह से, और एक तरफ से पका के इसकी साइज चेंज करके दूसरी तरफ से भी पका लेंगे और इस तरह से हम puri को बना के तैयार कर लेंगे। इसी तरह से हम तमाम बना लेंगे। अगर आपको थोड़ी सी क्रिस्पी puri पसंद है तो आप इसको हल्का सा ब्राउन कर लें। अगर आपको सॉफ्ट पसंद है तो इसको इसी तरह से वाइट रखें। तो जी इसी तरह से तमाम puri बना के तैयार कर लेंगे। मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। अब हम इसको सर्व करते हैं। तो सर्व करने के लिए हम इसमें ऐड कर लेंगे सबसे पहले चने।
उसके बाद हम इसमें ऐड कर लेंगे halwa और अचार। कुछ लोग इसके साथ दही भी सर्व करते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। और फिर इस तरह से puri. तो गर्मा गर्म आप बहुत ही आसानी के साथ इतवार के दिन अपने घरों में इस तरह puri का नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अब मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितनी बेस्ट puri बनके तैयार हुई है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सा लग रहा है ना। तो एकदम मौसम सी halwa puri तैयार है। अगर आपको इस बहुत ही डिलीशियस सी halwa puri की रेसिपी पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।